गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स और आप सब लोग कैसे हैं? आई होप सो आप लोग फिट एंड फाइन होंगे। हाँ मैं भी काफ़ी अच्छी हूँ। देखिए प्रीवियस वीडियो में हमने नया नया टॉपिक स्टार्ट किया था बायोमोलिक्यूल जिसमें हमने अमीनो एसिड कर लिया था और हमें प्रोटीन करना था। आई होप सो आप लोगों को मेरी वीडियो कुछ हेल्पफुल थोड़ी बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आप लोगों को थोड़ा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं अगर आपका मन करे तो। सो लेट्स स्टार्ट आज हम इस वीडियो में क्या करेंगे? प्रोटीन करेंगे। अगर बात करते हैं प्रोटीन की तो प्रोटीन क्या है? देखिए, हमारी बॉडी में सबसे ज़्यादा मेजर इम्पोर्टेंस किसी का है तो वो है प्रोटीन का। Because protein is found throughout the body muscle bone, skin, hair, all other body part और टिश्यू। जो भी बहुत जो भी है उसमें सबसे ज़्यादा किसका रोल है, सबसे मेजर किसका रोल है तो प्रोटीन का है। प्रोटीन टर्म सबसे पहले किसने सजेस्ट किया था? Berzelius, B E R C E L I U S, Berzelius ने सजेस्ट किया था। देखिए ये आपके एमसीक्यू या ऑब्जेक्टिव में पूछ सकते हैं कि जो प्रोटीन टर्म है फर्स्ट टाइम, ये जो प्रोटीन है इसको फर्स्ट टाइम यूज मुल्डर ने किया था, ठीक है। और जो ये टर्म है इसको सजेस्ट बर्जीलियस ने किया था। डोंट बी कंफ्यूज, ओके। ये पॉलीमर है, ये पॉलीमर है अमीनो एसिड का। किसका है? अमीनो एसिड का, एसिड का है। ट्वेंटी टाइप के अमीनो एसिड पाए जाते हैं। ये सारी चीज़ मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में कराई है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आपका मन करे तो आप देख सकते हैं। प्रोटीन एक मैक्रो मॉलिक्यूल है, क्यों? क्योंकि ये इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो थाउजेंड डाल्टन से ज़्यादा है, ठीक है। अब क्या है इसमें देखिए, इट्स फॉर्म फ्रॉम कंडेंसेशन और डिहाइड्रेशन प्रोसेस ऑफ अमीनो एसिड, ठीक है। अमीनो एसिड डिहाइड्रेशन प्रोसेस होती है और कंडेंसेशन, जिसमें बनता क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड बनता है, ठीक है। पेप्टाइड बॉन्ड या फिर इसको एमाइड बॉन्ड भी कहते हैं, जिससे बनता क्या है, है आपका प्रोटीन बनता है, ठीक है। प्रोटीन में जो अमीनो एसिड के बीच में जो बॉन्ड होते हैं उसको पेप्टाइड बॉन्ड। तो एक ये भी क्वेश्चन अराइज होता है कि प्रोटीन में कौन सा बॉन्ड पाया जाता है, एमाइड बॉन्ड या पेप्टाइड बॉन्ड पाया जाता है। प्रोटीन फॉर्मेशन हमेशा N terminal to C terminal होता है। ये मैं आपको थ्रू डायग्राम दिखाती हूँ। देखिए, ये है हमारा एन एच टू ग्रुप, ठीक है, ये है हमारा carboxylic group C double O H, ये हो गया हमारा एन टर्मिनल, ये हो गया हमारा सी टर्मिनल, और इससे निकलेगा क्या, इससे ये जो इसका एच है और इसका जो ओ एच है, ये क्या निकलेगा यहाँ पे, डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन मतलब डिटैचमेंट होगा किसका, एच टू ओ रिमूव होगा। एक पेप्टाइड बॉन्ड दो अमीनो एसिड के बीच में एक पेप्टाइड बॉन्ड जब बनता है तो एक मॉलिक्यूल किसका, वाटर का रिमूव होता है, ठीक है, और उस जो बॉन्ड बनता है उसको क्या बोलते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड बोलते हैं, ठीक है। Direction of protein formation N terminal to और सी टर्मिनल, ठीक है। अगर कोई पूछता है आपसे कि the first amino acid of any protein eukaryotes, तो आपको क्या बोलना, आप बोलेंगे मिथियोनिन। देखिए वॉइस पे फोकस करना, ठीक है, मिथियोनिन। और अगर आपसे प्रोकैरियोट्स में पूछता है तो आप बोलेंगे the first amino acid of any protein in prokaryote formylated methionine, ठीक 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 है। ये बन आ, और अच्छा, ये तो अगर ये तो बनने की प्रोसेस को तो कंडेंसेशन और डिहाइड्रेशन कर दिया। अगर इस पूछा जाए कि प्रोटीन से, प्रोटीन से अगर प्रोटीन में अमीनो एसिड को हमें अलग-अलग करना, ठीक है, प्रोटीन से अमीनो एसिड कैसे है, मतलब इसको अलग-अलग अमीनो एसिड को कैसे करेंगे, तो जाहिर सी बात है अगर हम यहाँ पे वाटर रिमूव कर रहे हैं तो वहाँ पे हम वाटर ऐड करेंगे, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हाइड्रोलिसिस। जहाँ पे वाटर ऐड करेंगे उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, उस प्रोसेस को बोलेंगे हाइड्रोलिसिस, ठीक है। हाइड्रोलिसिस, हाइड, ये हाइड्रोलिसिस में किसमें आपको बता रही हूँ, हाइड्रोलिसिस जब, जब हमको प्रोटीन से क्या पाना है, हमको पाना है अमीनो एसिड, ठीक है, जिसमें एडिशन ऑफ वाटर करेंगे, ठीक है। टाइप्स ऑफ प्रोटीन, ठीक है, आप types of protein, simple protein होते हैं, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन होते हैं और क्या डिराइव्ड प्रोटीन होते हैं, ठीक है। तो अगर सिंपल प्रोटीन, सिंपल प्रोटीन सबसे पहले हम बात करेंगे सिंपल प्रोटीन क्या होते हैं, ठीक है।
देखिए ये क्या होते हैं, सिंपल प्रोटीन। सिंपल प्रोटीन जिस, जिस प्रोटीन में सिर्फ और सिर्फ क्या हो, प्रोटीन पार्ट ही हो, ठीक है। सिंपल प्रोटीन मतलब कुछ भी मिक्सचर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्या है, प्रोटीन पार्ट है। मीन्स अगर इस प्रोटीन का हम हाइड्रोलिसिस कराते हैं, मतलब इनसे एमिनो एसिड, अ, ही मिलता हमको, ठीक है। हाँ, हाइड्रोलिसिस कराने पे सिर्फ हमको प्रोटीन मतलब अमीनो एसिड मिले, कुछ और ना मिले, क्योंकि अमीनो एसिड से तो प्रोटीन मिल रहा था। ये दो टाइप के होते हैं, एक तो फाइब्रस हो गए, एक हो गए ग्लोबुलर प्रोटीन, ठीक है। तो fibrous protein made of, of of polypeptide chain that are elongated, elongated होते हैं, fibrous in nature, have a sheet like structure, ठीक है, सीट लाइक स्ट्रक्चर होता है ये। और इसका अगर एग्जांपल की बात करें, कोलेजन होगा, केराटिन हो गया। देखिए ये होता क्या है कि ये जो फाइब्रस प्रोटीन है, मोस्टली जो इसमें अमीनो एसिड होता है ग्लाइसिन और प्रोलीन रिच होता है, ठीक है भाई। और ये मोस्ट, ये जो फाइब्रस प्रोटीन है ये most abundant part of animal kingdom, ठीक है, एनिमल किंगडम। और ये जो फाइब्रस होता है, फाइब्रस प्रोटीन, ये वाटर में सॉल्युबल नहीं होता, वाटर में सॉल्युबल नहीं होता, ठीक है, वाटर में सॉल्युबल ये नहीं होता है। इसका एग्जाम्पल हो गया एक्टिन, ठीक है, एक्टिन मायोसिन का मसल्स में पाए जाते हैं ना, तो अगर कोई पूछता है एग्जाम्पल कि ये किसके हैं, तो ये फाइब्रस प्रोटीन के, केराटिन किसमें, नेल्स में, हेयर में, ये सब पाए जाते हैं, ठीक है। अगर ग्लोबुलर प्रोटीन की बात करें तो देखिए ये स्फेरो प्रोटीन, ये है, ठीक है, ये रॉड लाइक नहीं है, ठीक है, ये स्फेरिकल है इनका स्ट्रक्चर। और इसका जो एग्जांपल है रुबिस्को, रुबिस्को क्या है, most abundant protein plant kingdom, plant kingdom में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली है, ठीक है ये, और रुबिस्को। और अगर हम बात करें हिस्टोन प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन कहाँ पाया जाता है, हिस्टोन प्रोटीन पाया जाता है डीएनए में, ठीक है। प्रोकैरियोटिक डीएनए में नहीं पाया जाता, प्रोकैरियोटिक में एब्सेंट होता है, लेकिन जो यूकैरियोटिक डीएनए होता है उसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और प्रो-, ये करते क्या है, ये देखिए ये हिस्टोन प्रोटीन, अगर ज़्यादा बात नहीं करेंगे यहाँ पे सिर्फ एग्जांपल देना है, लेकिन फिर भी जान लीजिए कि ये ऑक्टोमर हो, भी होते हैं और लिंकर भी होते हैं, ठीक है। और क्या करते हैं, डीएनए को बाइंड करने का काम करते हैं। तो ये और एग्जाम्पल क्या है, और आपका एग्जाम्पल एल्ब्यूमिन है, most abundant protein of human respiration में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला प्रोटीन है, तो हमें भूलना नहीं है। इसमें बहुत सारे इससे एमसीक्यू अराइज होते हैं कि, अ, प्लांट किंगडम में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला प्रोटीन, तो आप क्या रुबिस्को, ठीक है। और ये वाटर सॉल्युबल होते हैं, ये क्या होते हैं, वाटर सॉल्युबल होते हैं। डिफरेंस क्या था फाइब्रस में, what-, fibrous protein जो था वो वाटर सॉल्युबल नहीं था, पर ये वाटर सॉल्युबल होते हैं, ठीक है।
और अभी बात करें हम कॉन्जुगेटेड प्रोटीन। देखिए कॉन्जुगेटेड प्रोटीन जो होते हैं ये क्या होते हैं, देखिए इसमें दो पार्ट होते हैं, एक तो प्रोटीन पार्ट होता है और एक नॉन प्रोटीन पार्ट होता है। थ्रू एग्जांपल, एग्जांपल के थ्रू हम समझते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा न्यूक्लियो प्रोटीन हो गया, ठीक है। न्यूक्लियो प्रोटीन में क्या हो गया हमारा, एक हो गया न्यूक्लियो मीन्स हो गया हमारा न्यूक्लिक एसिड, जैसे कि हमारा डीएनए, ठीक है। और प्रोटीन में क्या हो गया, अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया हिस्टोन प्रोटीन का, ठीक है। डीएनए पे तो रहते हैं, ठीक है, डीएनए पे तो रहते हैं। तो ये इसमें क्या हो गया, देखिए इसको कंजुगेटेड को कंपाउंड बोलते हैं, बी मतलब इसमें दोनों पार्ट हो, जिसमें नॉन प्रोटीन पार्ट भी हो। और दूसरा एग्जांपल हम देख लेते हैं। दूसरा एग्जांपल देखिए, आप देख लीजिए वायरस, ठीक है। वायरस में क्या होता है, या फिर वायरस किसके बने होते हैं, डीएनए या आरएनए के ही बने होते हैं, लेकिन प्रोटीन जिसका, जिसको आप कैप्सिड, ये प्रोटीन कैप्सिड, ये क्या, ये क्या किसके क्या होता है, प्रोटीन ही तो होता है, ठीक है। तो होप सो ये क्लियर हो गया होगा आपको, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ, अगर हम स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन की बात करें, स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन की बात करते हैं, type of protein structure. So देखिए प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या होता है, प्राइमरी स्ट्रक्चर होता क्या है। देखिए प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या होता है, ये होता है प्राइमरी स्ट्रक्चर में आपका आता है अल्फा हेलिकल, नहीं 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 एक तो सेकेंडरी में आता है। प्राइमरी स्ट्रक्चर में आता है, इसमें सिंपलेस्ट, सिंपलेस्ट फॉर्म होता है प्रोटीन का, एक चैन लाइक होता है। सब मैं भी आपको डायग्राम के थ्रू क्लियर कर दूंगी। देखिए ये चेन लाइक होता है, सिंपल सा चेन लाइक होता है, तो ये प्राइमरी स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। और इसमें सिर्फ क्या पाया जाएगा, इसमें सिर्फ पाया जाएगा पेप्टाइड, ओनली पेप्टाइड बॉन्ड पाया जाएगा, किसमें, प्राइमरी स्ट्रक्चर में, ठीक है। इस देखिए इसमें लिखा भी है, इस primary structure is compound comprised of a linear chain, ठीक है। और इसमें पाया अमीनो एसिड का ये लीनियर चेन है, इसमें सिर्फ और सिर्फ पेप्टाइड बॉन्ड पाया जाएगा। अगर हम सेकेंडरी स्ट्रक्चर की बात करें, हम बात करें सेकेंडरी स्ट्रक्चर की, तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर क्या होते हैं, ये इसमें देखिए, इसमें आपका, इसमें पेप्टाइड बॉन्ड तो पाए जाएंगे, साथ साथ में हाइड्रोजन बॉन्ड भी पाया जाएगा, हाइड्रोजन बॉन्ड भी पाया जाएगा। तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर दो तरह के होते हैं, एक देखिए एक अल्फ़ा होता है, एक बीटा होता है। तो यही हम समझ लेते हैं। इस, आ, अल्फ़ा, अगर अल्फ़ा की बात करें तो अल्फ़ा हेलिकल जो होता है, अल्फ़ा हेलिकल ये ऐसे होता है, ठीक है, ऐसे होता है अल्फ़ा हेलिकल। और इसमें होता क्या है कि इसमें जो हाइड्रोजन बॉन्ड होता है वो सेम, सेम पॉलीपेप्टाइड में होता है, ठीक है, सेम पॉलीपेप्टाइड में हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। अगर जैसे ये पॉलीपेप्टाइड है, ये समझ लीजिए पॉलीपेप्टाइड है, तो रुकिए एक मिनट, अगर ये पॉलीपेप्टाइड है तो इसमें से हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो होगी वो सेम पॉलीपेप्टाइड में होती है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हो गया मायोसिन हो गया, फाइब्रिन हो गया, एक्टिन हो गया, ये अल्फ़ा के हैं, ठीक है, अल्फ़ा केराटिन हो गया। और अगर बीटा की, तो बीटा क्या होता है कि बीटा में बीटा प्लेटेड सीट बोलते हैं, जिसमें हाइड्रोजन में बॉन्ड जो होता है इसमें पॉलीपेप्टाइड सेम नहीं होना चाहिए, टू या मो, टू और मोर पॉलीपेप्टाइड होता है, ठीक है, ठीक है। और उनके बीच में, उनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है। अब इसका भी हम, मैं यहीं पे आपको डायग्राम से बना के क्लियर कर दूँगी। जैसे कि ये देखिए, ये पॉलीपेप्टाइड हो गया, ये हो गया, ठीक है। और तो इनके इनके बीच में हो जाए, हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब इसमें अलग अलग होना चाहिए। जैसे कि आपका इसका एग्जांपल हो गया, इसमें इसका एग्जांपल स्किन प्रोटीन हो गया, इसकी एग्जांपल क्या हो गया, स्किन प्रोटीन हो गया आपका। और, और हो गया आपका फीद, जो बीटा केराटिन, जो बर्ड्स वगैरह का फीदर पाया जाता है उसमें होता है। टर्सरी स्ट्रक्चर भी एक होता है आपका, टर्सरी स्ट्रक्चर प्रोटीन भी होता है, जिसमें क्या होता है, जिसमें ये अल्फ़ा और बीटा दोनों पाए जाते हैं, ठीक है। तो होप सो ये वीडियो आप, आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। So bye bye, take care.